हेलो फेर्ड एंड असलाम वालेकुम वेल्कम डू इजी लर्णिंग 700 ये एम्जीटी 4-0-1 की लेक्चर सीरीज चल लिए और आज का लेक्चर है 41 और स्टेम एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग पढ़ें आए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को डिप्रेटिफ वैल्यू इसके अंदर क्या होता के रिप्रेटिफ वैल्यू करनर के रिप्लेशमेंटٍ कोस्ट होती है या रिकवारेबल कॉस्ट विच्छेवर एस लैस या श्याने अगरान कोस्ट लासु जाके है तो छोड़ देंगे रिकवरेबल कॉस्ट। तो ले लेंगे इसी तरीके से रियलाइजबल वैल्यू अगर विचवर ज्यादा है ले लेंगे वैल्यू इन यूस तो छोड़ देंगे कि एन रिपलेसमेंट डूढेंट प्लेसमेंट यूस नहीं तो आपकी कवर हुगर कल रищेंटे मसí्जम कैसलार अथक जो किसे रिक विच मेंट से treatment से अब है एक मशीन जो कितने 70 को बने 2250 के शब्सक्राइब अगों तुस्यागे पहुद मेंटिख हुगाद था meant that is the कि 45000 रुपय चाही है गजी तो 40,000 रुपय तो 48000 होटा या जो वह मैं बनाएगा तो अब क्या करेंगे लेंगे तो फौर्टी एट थाउसन जो इसके लोई रहे है तो वह में ले लिया अभ इस तरिके से इसके अंदर क्या हुआ कि तो पचास था वह लेंगे क्यों कि विचेवर इस हायर जो रिप्लेस्मेंट कॉस्ट होती है रिकवर तो उसके अंदर वह लेंगे इस तरह के से कंपणी है मैं आपको रेक्मेंड करूंगा कि अपना है वह सामने रख लें ताकि आपको असानी से समझ आए वह कर रही है कि अज रही है मैं आपको अर्ट करें ओडिया कर दो था चाल रहे है चोश्ट है 3,000 रचेपर्व लिप्यम से 76 रॊप मस्परिरेों मैं net 2D 00.000 के पर वह फोगया है और भीर ठाइब 10 रच कि एनकंपड कहर पूर भाषक तो भातित को प्रूंस्तार डृस जोर को जाएगा और फर्दर जो है वो लेबर जो है वो रिक्वाइड होगी कितने बारह दार रुपी के लिए इन शॉट सप्लाई इफ दा मशीन इस नॉट फिनिश्ट वर्क वर्क फोर्स वोड भी सुच करेगी किसमें अनधर जॉब के अंदर सुच कर दी जाएगी और विच क्या होगा विच अंद जो होगा वो आपका तीस ज़हर रुपे होगा रिवनीव एक दिन कितना होगा डैरेक व कॉस्ट यहोगी होगी वह बीस हजार रुपी होगी और अबंनिन फूर्ड ओड यहार थि आख हजार रुप्य होगा और धुख नॉटक व प्ड़कर कॉंसंटेन कॉंट्रेक्ट तो बी कैंसिल और फिस कहें गए अलोकेशन ऑफ जनल ओवर एड जो होगी एक अपना 10,000 रुपय वोड बी एड होगे कोस्ट ऑफ अडिशनल अब क्या है सुलूशन का है relevant कोस्ट मस्ट बी समराइज क्या कोस्ट रेवन्यू कितना है कंप्रेशन पे आपको मिलना है वो मिलना है आपका 40,000 रुपय अब इसके अंदर ऑपरचुनिटी कॉस्ट कितनी दीवी थी कि अगर जिसे मिसाल यह नहीं बिक आपके सारे के सारे कितने आ रहे 10,000 रुपय और इनके मेंटल कॉस्ट जो है कि जो कॉस्ट लग रही है वो हमें कितने की लग रही है वो लग रही है ओवर हैट के अंदर ही 8,000 रुपय तो 36,000 रुपय आया और फिर इस तरीके से 36,000 रुपय आपका आ गया और फिर उसके जो है कि उस 36,000 रुपे से आपने 4,000 रुपे निकाल दिया तो आप 32,000 रुपे आंसर आ गया आप क्या है? Scenario Under Contribution Margin Product Mix, Product Additional या Deletion of the Product Drop Out of Department or Make or Buy Decision or shutdown यही मतलब Product mix करेंगे या फर अगर नहीं हो तो Additional product करेंगे या Deletion को करेंगे या तो ड्रॉप आउट करेंगे इपर दनेको या मेक और बाये मतलब कभी बार ऐस भी होता है कि आपको अंदर बनाने में जासे बिद्सक्राइब से नुकसान हो रहा है इसलिए आप बजार से सस्ता मिलना है तो वह आप वहां से जाकर ले सकते हैं और शट्डाउन डिविजन ये भी होता है कि कई दफ़ा कंपनी जैसे आजकल पाकस्तान के हलाथ सही नहीं चले तो तो यह जैसे कार की कंपनी ट्योटा है वह अनौस करती है कि हम अपना प्लाइन बन दखेंगे या पर सुजुगी है वह कहती है तो यह सारी डिसिशन इस तरीके से लिए जाते हैं और क्या सिनेरियो अंडर डिफ्रेंशल कॉस अप्रोच क्या है इंक्रीज द प्रोडक्शन इन रिस्पेक्ट ऑफ डिमांड शट्डाउन डिसिशन मेकिंग डिसिशन वही बात कि एसेट रिप्लेस्मेंट करी जा सक अगरे बात शे लग रहा है एस में वेरीबल कॉस एक लग रहा है और उसमें भी इस प्राइस कितनी है 14 रुपे और फिसके बाद जाके एस की जो है वह 11 रुपे जुलाई के अंदर अवैलबल होगा लिमिट्री कितनी लिमिट्री डिमिट्री इशन है कितनी वह 8000 रुपे तो सेल जो है वह 12्य सेल होगी 3,000 वाध और 15,000 रुपे अब मन्तली फिइक सनए कोस्ट कितनी है 20,000 रुपे और उपनिंग जो है या Monव में है और कॉलोजिंग जो है औरillarक्ता कि ऩुलिशेत्ट कहती करेंग कई जो अवह नहीं है अनिक बान यह क्पर्चिंग मादिशन क तो एक इतनागा काम कर एक इतनागी दो गंटे काम कर रही है। सेल्स कितनी है हमारी होंगी है, तीन हजारय यूनिट तीन हजार यूनिट और पांच हजार यूनिट और आपकी burg pipes पर इसके बाए जाके लेबर की नीड कितनी है छे हजार गंटे और पांच हजार गंटे होंगे तो 11,000 गंटे को जिसमें से अवाइलबल हमाइपस कितने 8,000 गंटे ही अवाइलबल है शॉटेज कितनी है तो लेबर इस लिमिटेड फॉर इस फैक्टर इन प्रड़क्शन इस की यूनिट कितने है तो 14 में से आपने छे निकाल आट निकाल इस चे बचे उसके रचे और लेबर जो है वो आए या फैसे तो गंटे एक गंटे और पर कॉंटुबिशन पर लेबर जो है वो थी और चार गंटे हैं अब डिन करने किसका स्लूशन का के वाइट है और पाँच हजारी और एफ जो है वो भी तीन हजार और छे हजार है गया रहा हो गया और हमारे पर अवैल्बिल कितने आर्ड जिसमें आम ने डिवाइड के पांच उसको दे दिये एफ को और एसको तीन घंडे दिये अब इस तरीके से हमने कहा किया कि अब हम यूनिट कितने ब्रोडिटीस कर रहे हैं 5000 और अर्डिज कितने 5000 और अब कॉंट्रिबिशन भी बिश तो 20 हो गए इस देगे से आपके 30 इन यूनिट जो हैं वो विकरें तो वो 3000 है और 6000 आपके अर्डिज नीडिए है और पिक जो तीन अज़र है तो 11,000 आपके पास आ गए और 8,000 उसके आ गए तो अब जो fix cost थी आपके पास 2,000 सवाल में दीवी तो 9,000 आपको शेयर कर दीजाएगी तो ये 9,000 आपके पास आ गए मैं उमीद करता हूँ ये आपको वीडियो समझ में आई होगी थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो